अपने फोन की WhatsApp ओपन करते है यहाँ पर अगर अपडेट WhatsApp ऐसी तरह मांग रहा है जासा के यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इस वर्शन ऑफ वाट्सप ऐसी तरह अगर कोई भी प्रडेट दिखाई दे रहा है आप जैसे ही आप अपने WhatsApp को ओपन कर रहे हो लेकिन WhatsApp ऑप करते ही WhatsApp फूलते ही अगर ऐसी तरह इंटरफेस आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे स्वल्ब करना है और इस प्रॉब्लम को स्वल्ब करके आप अपने WhatsApp को कैसे अपडेट दे सकते हैं मैं आज के वीडियो में पूरा स्टेप बस्टेप आप सभी खुद दिखाने वाला हू बड़ वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चोड़ा सा रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को अब तक आपने लेक्नी के तो लेकर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकून को प्रेस करकर के अफ्रेंट चलिए वीडियो शुरू कर लेते है ग जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे आपका प्लैस्टर पर रिडियरेक्ट हो जाएगा यहाँ पर और यहाँ पर दिखाए देगा यह वाला इंटरफिस आपको क्या करना है अभी आपको अपडेट पर क्लिक कर देना है जी हाँ दूस्तों अपडेट पर क्लिक कर देन जैसे आप update पर क्लिक करेंगे थोड़ सा loading वगरा लेगा और आपका WhatsApp बिल्गुल ही update जाएगा यहाँ पर आपको थोड़ सा wait कर लेना है जब आपका WhatsApp update हो जाएगा तब आपको open कर देना है आपको अपने WhatsApp अभी बिल्कुल ही आपको थोड़ा time wait कर लेना है इस पर जितना time update ह होता है आपका WhatsApp उतना time आपको आपर wait करना है और दोस्तों जैसे ही आप अपने WhatsApp को update दे देंगे completely update होनी की बाद दोस्तों आप अपने प्लेस्टर पर जाकर completely update देनी की बाद आप यहाँ सिर्ब बाहर आने की बाद आप पहले से आप अपने phone की WhatsApp को open करिए आपका WhatsApp का जो problem ह 100% हो जाएगा दोस्तों यह problem आ रहा था आपका WhatsApp अपडेट पर पढ़ गया था अपने update नहीं दिया है आपका WhatsApp इसलिए यह problem आ रहा है लेकिन जब आप update दे देंगे यह problem 100% हो जाएगा I hope इस वीडियो का माईदम से इस problem का solution आपको मिल गया होगा वीडियो पूसंद आये तो वीडियो को कर दिजिए लाइक वर्ट चैनल को कर दिजिए सब्सक्राइब फ्रेंट्स मिलता है नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए बाई जय हिन जय बारत